दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Fast Tricks of GK by Rajeshwar Pandey पर। और आज आप लोग देखने जा रहे हैं वाणिज्य विभाग यानी कमर्शियल के अति महत्वपूर्ण बीस बीस प्रश्न जो station master, goods guard, TC, CC इत्यादि के एलडीसी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो कृपया वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहे और इन उत्तम प्रश्नों का लाभ उठाएं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक। प्रश्न नंबर एक, वह माल जो रेल प्रशासन को ढुलाई हेतु सौंपा गया है क्या कहलाता है? ए नंबर है प्रेषण, बी नंबर वस्तु, तीन नंबर प्रेषिती और डी नंबर माल। दोस्तों, इसका सही आंसर है प्रेषण। वह माल जो रेल प्रशासन को ढुलाई हेतु सौंपा गया है वह प्रेषण कहलाता है। ठीक, अगला प्रश्न संख्या दो। दो नंबर प्रश्न है दोस्तों, आई ए एफ टी सत्रह सौ सात तथा आई ए एफ टी सत्रह सौ सात ए के बदले में सैनिक टिकट जारी किया जाता है। यह सैनिक आरंट है आई ए एफ टी सत्रह सौ सात और आई ए एफ टी सत्रह सौ सात ए, इसके बदले में सैनिक टिकट जारी किया जाता है। उसका सभी प्रभार डेबिट किस पर किया जाता है? जो उसके बदले में सैनिक टिकट जारी किया जाएगा वो सभी प्रकार के प्रभार डेबिट किस पे किया जाएगा? ए नंबर रेलवे को, बी नंबर वित्त विभाग को, सी नंबर रक्षा विभाग को और डी नंबर संचित निधि को। दोस्तों, इसका सही आंसर है रक्षा विभाग को। ये सैनिकों के लिए सैनिक टिकट जारी किया जाता है, इसलिए रक्षा विभाग पे आता है। सब प्रश्न क्वेश्चन नंबर तीन, ई टिकट के माध्यम से बुक किए गए पीएनआर पर अधिकतम यात्रियों की संख्या कितनी होगी? ए नंबर चार यात्री, बी नंबर पाँच यात्री, सी नंबर छः यात्री, डी नंबर आठ यात्री। दोस्तों, इसका सही आंसर होगा छः यात्री। इलेक्ट्रॉनिक टिकट के माध्यम से बुक किए गए पीएनआर पर अधिकतम यात्रियों की संख्या छः होगी। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर चार। प्रश्न दोस्तों, किस आकार का नीपर को गेट नीपर कहा जाता है? ए नंबर भी आकार का नीपर, बी नंबर एम आकार का नीपर, सी नंबर ओ आकार का नीपर, डी नंबर चेकिंग नीपर। दोस्तों, इसका सही आंसर है भी आकार का नीपर। भी आकार के नीपर को गेट नीपर कहा जाता है। ठीक, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर पांच। प्रश्न है दोस्तों, इनमें किस आकार के नीपर लॉगेज क्लर्क के पास रहता है? ठीक, कुछ नीपर होते हैं जो चेकिंग रेल कर्मचारी या टिकट संग्राहक के पास रहता है, तो लेकिन एक नीपर इनमें ऐसा भी है जो कि लॉगेज क्लर्क के पास रहता है। वो कौन सा है? ए नंबर भी आकार का नीपर, एम बी नंबर एम आकार का नीपर, सी नंबर ओ आकार का नीपर और डी नंबर चेकिंग नीपर। दोस्तों, इसका सही आंसर है सी आकार का नीपर। जो सी आकार का नीपर होता है वह लॉगेज क्लर्क के पास रहता है। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर छः, यानी कि सी आंसर सही है, ओ आकार का नीपर। ओ आकार का नीपर जो होता है लॉगेज क्लर्क के पास रहता है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर छः। नंबर प्रश्न है दोस्तों, टिकट संग्राहक द्वारा एकत्र किए गए टिकटों को निरस्त करने के बाद उसका विवरण किस रजिस्टर में दर्ज होता है? जब टिकट संग्राहक प्लेटफार्म पे टिकट इकट्ठा करता है जाने वाले यात्रियों से, तो उसको निरस्त करने के बाद उसका विवरण किस रजिस्टर में दर्ज किया जाता है? ए नंबर है टीएसआर, बी नंबर पंजीकरण रजिस्टर, सी नंबर टीटीआर और डी नंबर टीसीआर। दोस्तों उसको तो सही आंसर होगा TCR, ticket collection register TCR में दर्ज किया जाता है, यानी डी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर सात। सात नंबर प्रश्न है, दावे की धनराशि कितना होने पर वित्तीय सहायता लेना अनिवार्य है? रेलवे में जो दावा अधिकरण है तो दावे की धनराशि कितना रुपया हो जाए तो वित्तीय सहायता लेना अनिवार्य है? ए नंबर पचहत्तर हजार रुपया या उससे अधिक, बी नंबर ऑप्शन है साठ हजार रुपया या उससे अधिक, सी नंबर ऑप्शन है दो लाख रुपया या उससे अधिक और डी नंबर है पाँच हजार रुपया या उससे अधिक। दोस्तों इसका सही आंसर है पचहत्तर हजार रुपया या उससे अधिक यदि हो जाता है तो दावा के धनराशि यदि पचहत्तर हजार रुपया या उससे अधिक हो तो उसमें वित्तीय सहायता लेना अनिवार्य है। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर आठ। हाँ, आठ नंबर प्रश्न है दोस्तों, कितने रुपया तक के दावे के धन राशि के निपटारे की शक्ति महाप्रबंधक के पास होती है? जीएम के पास कितने धनराशि के दावे के निपटारा का धन शक्ति होता है? कितने रुपया की धनराशि तक के दावे के निपटारे की शक्ति महाप्रबंधक के पास होती है? ए नंबर साठ हजार रुपया, बी नंबर दो लाख रुपया तक, सी नंबर चार लाख रुपया तक और डी नंबर असीमित। दोस्तों इसका सही आंसर है असीमित। महाप्रबंधक के पास दावे के निपटारे का असीमित शक्ति होती है। डी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर नौ। नौ नंबर प्रश्न है दोस्तों, वरिष्ठ वाणिज्य प्रबंधक कितने धनराशि तक दावे के निपटारे की शक्ति रखता है? जो वरिष्ठ वाणिज्य प्रबंधक है कितने धनराशि तक के दावा का निपटारा कर सकता है, शक्ति रखता है? ए नंबर साठ हजार रुपया, बी नंबर पाँच हजार रुपया, सी नंबर दो लाख रुपया और डी नंबर चार लाख रुपया। दोस्तों इसका सही आंसर है पाँच हजार रुपया। वरिष्ठ वाणिज्य प्रबंधक पाँच हजार रुपया तक धनराशि के दावे का निपटारा कर सकता है। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर दस। प्रश्न है दोस्तों, किस मानक के अनुसार भारतीय रेल यात्रियों को उच्च स्तर सुपाच्य भोजन एवं स्वच्छ भोजन कराने के लिए बाध्य है? ए नंबर पर ऑप्शन है आईएसओ दो हजार, बी नंबर आईएसओ नौ हजार एक, सी नंबर आईएसओ दो हजार एक, डी नंबर आईएसओ एक हजार एक। दोस्तों इसका सही आंसर है I S O नौ, I S O दो हज़ार, I S O दो हज़ार के अधीन रेलवे में जो कंटीन रहती है उसमें स्वच्छ एवं सुपाच्य भोजन कराने के लिए क्षेत्रीय रेलवे बाध्य हैं। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कंटीन ही नहीं, इसमें खान पान रेलवे के अंदर खान पान व्यवस्था इत्यादि है सभी, कंटीन नहीं, कंटीन में है और खान रेलवे के अंदर जितने खान पान व्यवस्था इत्यादि है सभी इसमें I S O दो हज़ार के तहत है। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों, कैटरिंग के विभिन्न सेवाओं के गुणवत्ता के लिए कौन जिम्मेदार होंगे? A number railway board, B number rail मंत्रालय, सी नंबर महाप्रबंधक, डी नंबर क्षेत्रीय रेलवे। दोस्तों इसका सही आंसर है क्षेत्रीय रेलवे। कैटरिंग के विभिन्न सेवा एवं गुणवत्ता के लिए क्षेत्रीय रेलवे जिम्मेदार होगी। डी नंबर इसका सही आंसर है। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर बारह, बारह नंबर प्रश्न है दोस्तों, गरीब रथ गाड़ी में बेड रोल सुविधा के लिए कितना धन भुगतान होता है? दोस्तों गरीब रथ गाड़ियाँ जो अब बंद की जा रही है, इसमें बेड रोल के सुविधा के लिए कितने धन के भुगतान होती होता है या होती थी, अब तो धीरे धीरे उसकी समाप्ति हो रही है। ए नंबर पच्चीस रुपया, बी नंबर तीस रुपया, सी नंबर बीस रुपया और डी नंबर पचास रुपया। लेकिन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, गरीब रथ गाड़ी में बेड रोल सुविधा के लिए पच्चीस रुपया धन का भुगतान होता है, पच्चीस रुपया ये नंबर। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रश्न क्वेश्चन नंबर तेरह, यात्री को बेड रोल कहाँ उपलब्ध कराया जाता है? ए नंबर यात्रा के गंतव्य स्टेशन पर, बी नंबर यात्रा मार्ग के मुख्य स्टेशन पर, सी नंबर मंडलीय स्टेशन पर और डी नंबर यात्रा के प्रारंभिक स्टेशन पर। दोस्तों इसका सही आंसर हुआ यात्रा के प्रारंभिक स्टेशन पर, जहां से यात्रा शुरू करेंगे वहीं बेड रोल उपलब्ध कराई जाएगी। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह प्रश्न है दोस्तों, किन यात्रियों को यात्रा के दौरान बेड रोल मुफ्त उपलब्ध कराया जाता है? दोस्तों वे कौन से यात्री है जिनको यात्रा के दौरान बेड रोल मुफ्त में उपलब्ध कराया जाता है? A number first class AC, B number second class AC, C number third class AC और डी नंबर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका सही आंसर हुआ उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी यानी कि जितने वातानुकूल उच्च क्लास है, यानी first class AC, second class AC और थर्ड क्लास एसी, उनको बेड रूल मुफ्त में उपलब्ध कराया जाता है, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह नंबर प्रश्न है दोस्तों, रेलवे यात्रा में बेड रोल में शामिल होता है क्या क्या होता है? ए नंबर चादर एक नग, तकिया एक नग, कंबल एक नग, तौली एक नग। बी नंबर ऑप्शन है चादर दो नग, तकिया एक नग, कंबल एक नग, तौली एक नग। सी नंबर ऑप्शन है चादर दो नग, तकिया दो नग, कंबल दो नग, तौली एक नग। डी नंबर ऑप्शन है चादर एक नग, तकिया दो नग, कंबल एक नग, तौली एक नग। दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बी नंबर, चादर दो नग, तकिया एक नग, कंबल एक नग, तौली एक नग। केवल चादर दो रहता है, तकिया कमल तौली एक एक। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह नंबर प्रश्न दोस्तों, यात्री सामान को रखने के लिए लॉकर्स अधिकतम कितने दिनों के लिए जारी किए जाते हैं? कह रहा है यात्री सामान रखने के लिए अमानती घर या लॉकर्स उपलब्ध होता है, तो यात्री सामान को जो महंगे यात्री सामान है उसके लिए लॉकर्स होते हैं, तो यात्री सामान को रखने के लिए लॉकर्स अधिकतम कितने दिनों के लिए जारी किया जा सकता है? ए नंबर ऑप्शन है सात दिनों के लिए, बी नंबर पाँच दिनों के लिए, सी नंबर दस दिनों के लिए और डी नंबर नौ दिनों के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है सात दिनों के लिए। लॉकर्स जो है यात्री को सात दिनों के लिए उपलब्ध कराई जाती है। ए नंबर सही आंसर है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर सत्रह, हाँ सत्रह नंबर प्रश्न, मिनी रैक जिसको छोटे रैक कहते हैं मालगाड़ी में, मिनी रैक छोटे रैक का न्यूनतम गठन कितने माल डिब्बों का होगा? ए नंबर ऑप्शन है बीस माल डिब्बा, बी बी नंबर अठारह माल डिब्बा, सी नंबर छत्तीस माल डिब्बा और डी नंबर बयालीस माल डिब्बा। दोस्तों इसका सही आंसर है बीस माल डिब्बा। मिनी रैक जो होता है छोटा रैक, इसका गठन न्यूनतम बीस माल डिब्बों का होता है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह नंबर प्रश्न है दोस्तों, मिनी रैक का लदान या उतराई के लिए निःशुल्क समय कितने घंटे का होगा? ए नंबर ऑप्शन है आठ घंटा, बी नंबर तीन घंटा, सी नंबर पाँच घंटा और डी नंबर छः घंटा। मिनी रैक के लदान, मिनी रैक को लादने के लिए या उतारने के लिए, मिनी रैक का लदान या उतराई के लिए निःशुल्क समय कितने घंटे का होगा जिसमें कोई शुल्क नहीं लगेगा? आठ घंटा, तीन घंटा, पाँच घंटा, छः घंटा। दोस्तों इसका सही आंसर है पाँच घंटा। पाँच घंटा तक मिनी रैक लदान और उतराई का कोई शुल्क नहीं लगता है। सी इसका सही आंसर है। उन्नीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, रेलवे में रेल कर्मचारियों के लिए डिसिप्लिन एंड अपील रूल्स कब लागू हुआ? इसको डीएआर बोलते हैं दोस्तों, डी से डिसिप्लिन, ए से अपील, are से रूल्स। रेलवे में रेल कर्मचारियों के लिए डिसिप्लिन एंड अपील रूल्स कब लागू हुआ? एक ए नंबर है एक अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी, बी नंबर एक अक्टूबर उन्नीस सौ अड़सठ, सी नंबर तीन जून उन्नीस सौ नवासी।
और डी नंबर तीन जून उन्नीस सौ अड़सठ। दोस्तों इसका सही आंसर है बी नंबर, एक अक्टूबर उन्नीस सौ अड़सठ को, एक अक्टूबर उन्नीस सौ अड़सठ को डिसिप्लिन एंड अपील रूल्स लागू हुआ था। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर बीस, बीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, विभागीय जांच अधिकारी की नियुक्ति से संबंधित फार्म संख्या कौन सा है? दोस्तों जब हमारे विरुद्ध कार्रवाई होती है एस एफ फाइव के अधीन या तो उसमें कर्मचारी के स्पष्टीकरण देने के बाद एक विभागीय जांच बैठाई जाती है जिसके फार्म संख्या को क्या बोलते हैं, यही देखना है दोस्तों। ए नंबर ऑप्शन है S F seven, B number S F eleven, C number S F five और D number S F one. जी तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा एस एफ सेवन। विभागीय जांच अधिकारी की नियुक्ति से संबंधित फार्म संख्या कौन सा है? एस एफ सेवन इसका सही आंसर है। तो आज के लिए इतना ही, और अगली वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए दोस्तों। तो देखिए इसके साथ साथ मैं न्यूमेरिकल मैथ और सामान्य ज्ञान का भी सेट डालता रहता हूँ, और रेलवे के अधिक परिचालन और वाणिज्य तथा राजभाषा के प्रश्न देखने के लिए हमारे channel fast tricks of GK by Rajeshwar Pandey पर जाके उसके प्लेलिस्ट में जाए दोस्तों। नमस्कार, धन्यवाद।